हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल math manch पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे जो अंडर रूट वाली संख्याओं का गुणनखंड होता है वो कैसे किया जाता है। ओके, सिंपल गुणनखंड मैंने आपको बता रखा है और आप लोगों ने उस वीडियो को देखा भी होगा। ठीक है, यदि आपने नहीं देखा तो आप देख सकते हो, मैंने काफ़ी ईजी तरीके से उसको भी सॉल्व करके बताया हुआ है आपको। ठीक है, देखिए गुणनखंड ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपको हंड्रेड परसेंट आना चाहिए। ठीक है, क्योंकि इसका यूज़ हमें किसी ना किसी चैप्टर में कहीं ना कहीं पड़ ही जाता है। ठीक है, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कैसे भी इसका यूज़ हमको पड़ जाता है किसी भी टॉपिक में। ठीक है, तो शॉर्ट में कह सकता हूँ कि गुणनखंड का जो आपको टॉपिक है अच्छे से आना चाहिए। ठीक है, तो आज के इस वीडियो में देखेंगे जो अंडर रूट की संख्या में गुणनखंड होता है उसको कैसे किया जाता है। मैं आपसे गारंटी लेके कह सकता हूँ कि यदि आप इस वीडियो को पूरा देख लोगे तो आपको रूट का गुणनखंड काफ़ी आसानी से समझ में आ जाएगा। ओके, ठीक है, तो देखिए हमारे पास क्वेश्चन दिया under root two x square plus nine x plus four root two, इसके हमको फैक्टर फाइंड करने हैं। तो सबसे पहला काम क्या होता है, आपको जो यहाँ पर पहला नंबर है और जो लास्ट का नंबर है इनका आपको गुणा करना होता है। ठीक है, अब गुणा करना, देखिए मैंने आपको एक वीडियो बता रखा है कि जो अंडर रूट की संख्या होती हैं, यदि आपका बेसिक कमज़ोर है तो आप उस वीडियो को भी देख सकते हो, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं है यदि आप मुझसे पढ़ते हो तो आपको इसकी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो देखिए अंडर रूट टू और इसका आपको गुणा करना है। तो देखिए यहाँ पर जो नंबर लिखा है कितना है, यहाँ पर लिखा है फोर अंडर रूट टू, गुणा करना है हमें अंडर रूट टू से। ठीक है, हमें सिर्फ अचर पद का गुणा करना है, किसका, अचर पद का। तो देखिए यहाँ पर कुछ नहीं, अपने मन से वन मान लीजिए, तो चार का गुणा एक में कीजिए, चार एकम चार हो जाएगा। अब जो अंडर रूट की संख्या है उसका उसमें गुणा कर लीजिए आप, तो अंडर रूट का दो का गुणा करेंगे तो अंडर रूट दो में तो दो हो जाता है। अब चार का दो में करो आठ हो जाएगा, तो आठ के आपको क्या करना है, गुणनखंड करने हैं। क्या करना है, गुणनखंड करना है। तो देखिए इसके हम गुणनखंड करेंगे कितना आएगा, चार आ जाएगा, फिर दो से करेंगे दो, फिर दो से करेंगे एक आ जाएगा। ओके, तो इसकी गुणनखंड कितने हुए, दो इंटू दो इंटू दो। हमें हमें चाहिए कितना है, हमें चाहिए जो बीच में पद दिया है नाइन। अब नाइन कैसे मिलेगा, तो हमें दो नंबर ऐसे अपने मन से मतलब इनका आपस में गुणा करके देखने हैं कि जोड़ने पर हमको कितना मिल जाए, नौ मिल जाए, और गुणा करने पर हमको कितना मिल जाए, आठ मिल जाए। ठीक है, तो देखिए इसका हम गुणा करते हैं, दो का दो में करो चार, चार दूनी आठ। ठीक है, अब यदि हम आठ में अपने मन से एक से गुणा कर देते हैं तो हमको कितना मिल जाएगा, आठ मिल जाएगा। बात को ध्यान से समझिएगा। ठीक है, यदि हम आठ में एक से गुणा कर देते हैं तो हमको आठ मिल जाता है, और यदि हम आठ में एक जोड़ देते हैं, आठ में एक जोड़ देते हैं तो कितना हो जाएगा, आठ एक कितना होता है, नौ होता है, और नौ हमको चाहिए है। ठीक है, तो अब आपका काम होता है स्टार्ट। ठीक है, अब आपका काम होता है स्टार्ट। तो जो सवाल दिया उसको आप लिख लेंगे पहले तो two under root x square plus के नाइन एक्स प्लस के फोर अंडर रूट टू, लिख लिया मैंने सवाल, ठीक है। अब देखिए हमने अभी गुणनखंड किए, कितना आया था, आठ आया था और एक आया था, जिसके गुणनखंड है। तो उसको हम लिखेंगे कैसे, टू एक्स स्क्वायर प्लस इस नौ को लिखेंगे हम आठ प्लस वन, एक्स को हम बाहर लगा देंगे, प्लस का फोर अंडर रूट टू, ठीक है। अब इसका गुणा कर लीजिए इसके अंदर, तो कितना हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर प्लस के आठ x plus x plus four root two हो जाएगा इतना कि नहीं हो जाएगा, ओके। इसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट काम आपका यहीं स्टार्ट होता है, सबसे इम्पोर्टेंट काम यहीं स्टार्ट होता है आपका। आपको करना क्या है, देखिए जो यहाँ पर पहले तो आप इसको ऐसे लिख दीजिए two under root x square, ठीक है। यहाँ पर जो आठ है इसको हम लिख सकते हैं under root two x, okay, और यहाँ पर इंटू, इस डॉट का मतलब क्या होता है, इंटू होता है, ठीक है। अब इसको हम लिख सकते हैं फोर इंटू रूट टू। यदि इन दोनों नंबर का हम गुणा करेंगे तो हमको आठ ही मिलेगा, ठीक है ना। बस आपको इतना ध्यान रखना है इसमें। यहाँ पर x लिखा है, इसको x लिख देंगे। यहाँ पर कितना लिखा है, फोर अंडर रूट टू, तो फोर अंडर रूट टू लिख देंगे। देखिए ऐसा हमने इसलिए किया है इसके हमने, क्योंकि हमको कॉमन लेने में दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। यदि आप इसको आठ भी रखोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको पहले प्रैक्टिस करनी होगी अच्छे से, ठीक है। एक बार यदि आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाती है तो आप बिना इसको तोड़े भी कॉमन कर सकते हो, ठीक है। तो अभी आपका फोकस है कि आपको स्टेप बाय स्टेप चलना है, ठीक है। तो अब देखिए, अब आप दो दो के जोड़े बना लीजिए, एक पद आपका जे है, एक पद आपका पूरा जे है, ठीक है, एक पद और एक पद जे, तो इन दोनों के हम जोड़े बना लेंगे। अब देखिए इन इनमें क्या कॉमन है, कुछ कॉमन है? कॉमन का मतलब जो यहाँ पर भी हो और जो यहाँ पर भी हो, तो हमको दिख रहा है under root two x under root two, under root two है और एक्स है, तो कॉमन हो रहा है, कॉमन कर लीजिए। तो जब हमने कॉमन करेंगे तो यहाँ पर एक्स बचेगा, यहाँ पर क्या बचेगा, फोर अंडर रूट टू बचेगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, देखिए इस ब्रैकेट के अंदर आया x plus four root two, तो कहीं ना कहीं जो एक ब्रैकेट यहाँ पर होगा उसके अंदर भी यही सेम आएगा। कितना आएगा, x plus four root two आएगा, ठीक है। तो इन दोनों में हम ऐसा क्या कॉमन कर लें कि जो ब्रैकेट में जे सेम आ जाए। तो यहाँ पर x plus four root two तो साफ साफ लिखा है, तो हम क्या करेंगे, वन कॉमन कर लेंगे, वन कॉमन कर लेंगे x प्लस का फोर रूट टू। कॉमन का मतलब क्या होता है, भाग देना। यदि हम वन का भाग x में देंगे x आएगा, वन का भाग इसमें देंगे तो वापस यही आएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर भी x plus four root two है, x plus four root two यहाँ पर भी है, तो कॉमन कर लीजिए। तो x प्लस का फोर रूट टू हमने किया कॉमन, ठीक है। तो एक ब्रैकेट में क्या बचेगा, यहाँ पर जो बचा उसको लिख दीजिए टू अंडर रूट एक्स यहाँ पर प्लस का वन, यही आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि मैंने आपको जो अंडर रूट का स्क्वायर का गुणनखंड होता है मैंने आपको काफ़ी ईजी तरीके से बताने का प्रयास किया है। यदि आपको समझ में आया हो वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.